नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
साइक्लोन मोचा का Jharkhand में असर पर मौसम विभाग का अपडेट जारी। चक्रवात मोचा कहां टकरा सकता है और कहां इसका कितना असर हो सकता है, इसे लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कई राज्यों में मोचा को लेकर चेतावनी भी जारी की गई है। इधर Jharkhand में भी मौसम विभाग ने चक्रवात मोचा का राज्य में असर को लेकर सूचना दी है। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi ने कहा है कि दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी और इससे सटे दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बना हवा का कम दबाव का क्षेत्र बुधवार को एक चक्रवाती तूफान में तब्दील हो सकता है। यह 11 मई तक उत्तर पश्चिमोत्तर की तरफ बढ़ सकता है। बाद में बांग्लादेश म्यांमार के तटों की ओर बढ़ने की उम्मीद है। इसे देखते हुए मछुआरों और नौकाओं के संचालकों को 12 से 14 मई तक बंगाल की खाड़ी में नहीं जाने की सलाह दी गई। विभाग ने कहा है कि अगर कोई इधर है तो 11 मई की शाम तक लौट आए। इसी के साथ मौसम केंद्र Ranchi ने यह जानकारी भी दी है कि Jharkhand में चक्रवात मोचा के असर की उम्मीद नहीं है। अगले तीन से चार दिनों तक अधिकतम तापमान में भी कोई बदलाव के आसार नहीं है। साइक्लोन मोचा को लेकर कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi समेत Jharkhand में गर्मी अब शरीर झुलसाने लगी है। राज्य में औसत अधिकतम तापमान 44 के करीब है। आसमान पूरी तरह साफ और धूप की तपिश से गर्म लहर भी चलने लगी है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले चार दिनों तक गर्मी सताएगी, लेकिन 15 मई से कुछ स्थानों में बादल छाने और कहीं-कहीं हल्की बारिश होने से सूरज का कहर थोड़ा कम होने की उम्मीद है। इधर बुधवार को गोड्डा का तापमान 43.6 डिग्री तक पहुंच गया, जबकि Ranchi का अधिकतम तापमान उनचालीस डिग्री और न्यूनतम तापमान 25.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। Ranchi की छिहत्तर एकड़ जमीन पर बनेगी Jharkhand मेडिको सिटी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Ranchi में Jharkhand मेडिको सिटी की स्थापना को लेकर अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की है। इस मौके पर उन्होंने Jharkhand मेडिको सिटी की consultancy agency Ernst and Young के प्रेजेंटेशन को देखा और कई अहम निर्देश दिए। उन्होंने कहा है कि ऋण पास Ranchi की जमीन पर पीपीपी मॉडल पर Jharkhand मेडिको सिटी का स्थापना प्रस्तावित है। ऐसे में जमीन का उचित इस्तेमाल हो, निवेशकों को उनकी जरूरत के हिसाब से अस्पताल निर्माण के लिए जमीन दी जाए, इसका विशेष तौर पर ख्याल रखे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand मेडिको सिटी परिसर में कॉमन यूटिलिटी सर्विस, बिजली, पेयजल, सड़क, ड्रेनेज और sewerage, street light, biomedical waste के डिस्पोज के लिए आधुनिक तकनीकों के इस्तेमाल किए जाएं, ताकि देश दुनिया के सामने इसे एक मॉडल मेडिकल हब के रूप में रख सके।
नीतीश कुमार ने Cm Hemant से की मुलाकात। राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षी दलों को एकजुट करने के मिशन में जुटे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को Jharkhand में झामुमो को अपने साथ लाने में कामयाबी मिली है। बुधवार को जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के साथ Ranchi आए नीतीश कुमार को मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने हाथों हाथ लिया। लगभग एक घंटे तक बंद कमरे में दोनों नेताओं के बीच हुई मंत्रणा में तय हुआ है कि भाजपा विरोधी दल एक मंच पर एकजुट होंगे। हेमंत सोरेन ने इसकी भी पुष्टि की है। बैठक के बाद मीडिया से मुखातिब होते हुए Cm Hemant ने नीतीश कुमार की प्रशंसा के पुल बांधे और उन्होंने अपना अभिभावक करार दिया। हेमंत सोरेन ने कहा है कि हम नई पीढ़ी के नेता हैं, हमें इनसे बहुत कुछ जानना और सीखना है। राज्य की क्षेत्रीय अस्मिता बनी रहे और देश की एकता बरकरार रहे, हम नीतीश कुमार के मार्गदर्शन में काम करेंगे। गर्मी छुट्टी में कॉपी जांचने का टास्क से भड़के शिक्षक। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी जेसीईआरटी ने सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में कक्षा एक से सात तक के बच्चों के लिए चल रही वार्षिक परीक्षा की कॉपी गर्मी की छुट्टी के दौरान गृह कार्य के रूप में शिक्षकों द्वारा जांचने का आदेश जारी कर दिया है। मंगलवार को जैसे ही यह आदेश जारी हुआ, वैसे ही शिक्षकों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। कई शिक्षक संघों ने इसके विरोध में आवाज़ उठानी शुरू कर दी। अब शिक्षकों की आपत्ति के बाद जेसीईआरटी की निदेशक किरण कुमारी पासी ने यह आदेश वापस लेने का आश्वासन दिया है। दरअसल सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में तेरह मई तक वार्षिक परीक्षा होनी है। वहीं पंद्रह मई से दस जून तक स्कूलों में ग्रीष्म अवकाश होना है। जेसीईआरटी के पूर्व के आदेश में गर्मी की छुट्टी के बाद कॉपी जांचने की बात कही गई थी। Jharkhand में सात सौ इकहत्तर पदों पर सैप की होगी बहाली। Jharkhand में भूतपूर्व सैनिकों की स्पेशल ऑक्सिलरी पुलिस सैप की दोनों बटालियन के लिए सात सौ इकहत्तर पदों पर बहाली की प्रक्रिया अब तेज है। आगामी पंद्रह से सत्रह मई तक Ranchi के डोरंडा स्थित Jharkhand सशस्त्र पुलिस जैप वन परिसर में विभिन्न पदों पर भूतपूर्व सैनिकों को बहाल किया जाएगा। नियुक्ति प्रक्रिया के लिए प्रशिक्षण निदेशालय के अनुरोध पर पुलिस मुख्यालय ने एक डीआईजी के नेतृत्व में छह सदस्यीय चयन समिति का गठन कर दिया है। इस समिति के अध्यक्ष Ranchi रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे हैं। वहीं पाँच सदस्यों में जैप वन डोरंडा के समादेष्टा वाई एस रमेश, जैप दस महिला बटालियन होटवार के समादेष्टा धनंजय कुमार सिंह, Jharkhand जगुआर एसटीएफ के एसपी शैलेंद्र शामिल हैं। विधानसभा सचिव हाई कोर्ट में होंगे हाजिर। नेता प्रतिपक्ष को लेकर चल रहे सियासी घमासान के बीच गुरुवार को Jharkhand हाईकोर्ट में सुनवाई होगी, जिसमें विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद हैदर कोर्ट में उपस्थित होंगे। सूचना आयुक्त की नियुक्ति से संबंधित अवमानना याचिका समेत राज्य के बारह संवैधानिक संस्थाओं में अध्यक्ष और सदस्यों के रिक्त पदों को लेकर एडवोकेट एसोसिएशन द्वारा दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि एक सप्ताह के अंदर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष या सबसे बड़े विरोधी दल के नेता के चुनाव का मसला हल करे, अन्यथा विधानसभा के सचिव को अगली सुनवाई के दिन सशरीर हाजिर होना होगा। गौरतलब है कि न्यायालय में विधानसभा की ओर से दाखिल जवाब में सूचना आयुक्त के मनोनयन नहीं होने के पीछे प्रतिपक्ष के नेता के नहीं रहने के कारण कई वैधानिक संस्थाओं में नियुक्ति नहीं हो पाने की वजह बताते हुए बदल का मामला विधानसभा स्पीकर के न्यायाधिकरण में अभी तक लंबित पड़ा होना बताता था। Jharkhand में गर्मी का प्रकोप, 24 घंटे में 50 लोग लू से पहुंचे अस्पताल। पिछले पाँच दिनों से लगातार Jharkhand का मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने की वजह से अधिकतम तापमान तेजी से बढ़ा है। पश्चिमी दिशा से बहने वाले गर्म तेज पछुआ हवा के प्रभाव से राज्यवासियों को खासा परेशानी का सामना करना पड़ा है। बता दें, राजधानी Ranchi के सदर अस्पताल में ही पिछले 24 घंटे में लू लगने की वजह से 50 से अधिक मरीज भर्ती कराए गए, जिनका इमरजेंसी वार्ड में इलाज किया जा रहा है। आने वाले दिनों में गर्मी और बढ़ोतरी होगी। बता दें, Ranchi सिविल सर्जन के आदेश पर सदर अस्पताल के नए भवन में पांचवें तले पर हीट स्ट्रोक वार्ड बनाया गया है। पूजा सिंघल की बयासी पॉइंट सात सात करोड़ की संपत्ति जब्त। ईडी ने निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल और उनके पति अभिषेक झा की बयासी पॉइंट सात सात करोड़ रुपए की संपत्ति अस्थायी तौर पर जब्त कर ली है। ईडी की एजुकेटिव अथॉरिटी ने बुधवार को संपत्ति का अस्थायी जब्ती पर मुहर लगा दी। बता दें, इससे पहले 1 दिसंबर 2022 को ईडी ने मनरेगा घोटाला में संपत्तियों की जब्ती का प्रोविजनल अटैचमेंट ऑर्डर जारी किया था। प्रोविजनल अटैचमेंट आदेश को आरोपियों ने ईडी की एजुकेटिंग अथॉरिटी के समक्ष चुनौती भी दी थी। Jharkhand को 107 नए एपीपी मिले। सहायक लोक अभियोजक के अभाव में अब न्यायालयों में केसों की सुनवाई प्रभावित नहीं होगी। बता दें, राज्य सरकार ने जेपीएससी से चयनित 107 सहायक लोक अभियोजकों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया है। Jharkhand मंत्रालय में आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नवनियुक्त 10 सहायक लोक अभियोजकों के बीच सांकेतिक रूप से नियुक्ति पत्र वितरित और उन्हें जिम्मेदारी ईमानदारी पूर्वक निभाने की अपील की है। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि न्यायालय में लंबित केसों की वजह से कई तरह की परेशानियां होती है। सीएम नीतीश और डिप्टी सीएम तेजस्वी पहुंचे Ranchi. बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Ranchi पहुंच चुके हैं। Ranchi पहुंचते ही एयरपोर्ट पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। नीतीश कुमार 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। इसी क्रम में नीतीश Ranchi पहुंचे हैं। यहां वे Cm Hemant Soren से मुलाकात करेंगे। माना जा रहा है कि इस बीच बीजेपी के खिलाफ बाकी दलों को एकजुट करने पर चर्चा होगी। बता दें, Cm Hemant Soren के नेतृत्व में Jharkhand में यूपीए की सरकार चल रही है। इस गठबंधन में कांग्रेस और राजद भी शामिल है। इसलिए राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि बीजेपी के खिलाफ Cm Hemant Soren एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। हालांकि जिस तरह से जदयू और उसके कार्यकर्ता बार बार नीतीश कुमार को विपक्ष का फेक साबित कर रहे हैं, उसे Hemant मानेंगे या नहीं, इस पर बात साफ नहीं है।
जमीन घोटाला मामले में जयंत कर्नाड से लंबी पूछताछ। Jharkhand में जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने बुधवार को सेना के कब्जे वाली 4.55 एकड़ जमीन के असली रैयत जयंत कर्नाड से लंबी पूछताछ की है। जयंत कर्नाड ने जमीन के मूल दस्तावेज, कोर्ट के आदेश की कॉपी भी दी है। उन्होंने ईडी को बताया है कि वे सेना से जमीन खाली करवाने के लिए कोर्ट भी गए थे, जिसमें सेना को हार मिली थी। ईडी ने उनसे पूछा है कि उन्होंने बिना कब्जे के ही उक्त जमीन की खरीद बिक्री क्यों की। इस पर उन्होंने कहा है कि जमीन उनकी है, सेना किराएदार हैं, इसलिए उन्होंने जमीन की खरीद बिक्री की है। अब जयंत कर्नाड के बयान व जब्त दस्तावेज का ईडी अवलोकन कर रही है। आईएएस छवि रंजन की रिमांड बढ़ाएगी ईडी। Jharkhand में जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी के रिमांड पर निलंबित आईएएस अधिकारी छवि रंजन से चौथे दिन भी पूछताछ हुई। पिछले चार दिनों की पूछताछ में छवि रंजन ईडी के अधिकतर सवालों का संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए हैं। उनसे 12 मई तक ही पूछताछ के लिए ईडी की विशेष अदालत से अनुमति मिली है। ईडी के अधिकारी सूत्रों की माने तो छवि रंजन से 12 मई तक पूछताछ पूरी नहीं हो पाएगी। उनसे पूछताछ के लिए ईडी रिमांड अवधि बढ़ाएगी। इसके लिए जल्द ही कोर्ट में रिमांड बढ़ाने का आदेश देगी। बता दें, छवि रंजन की पत्नी बुधवार की दोपहर ईडी कार्यालय पहुंची। उन्होंने अपने पति का हाल जाना और ईडी के अधिकारियों से भी बातचीत की है। उसके बाद लौट गई। वंदे भारत ट्रेन के लिए रांची में तैयारी शुरू। Jharkhand में रांची पटना वंदे भारत ट्रेन का परिचालन इसी महीने शुरू होने की चर्चा है। रांची रेल मंडल कार्यालय में बैठकों का दौर चल रहा है। अब तक यह बात सामने आई थी कि इस ट्रेन को रांची से हरी झंडी दिखाकर पहली बार रवाना किया जाएगा। वहीं अब चर्चा चल रही है कि इस ट्रेन को पटना से भी हरी झंडी दिखाई जा सकती है। हालांकि इस पर अंतिम निर्णय होना बाकी है। रांची रेल मंडल कार्यालय में डीआरएम सभी विभागों के संग नियमित बैठक कर रहे हैं ताकि तैयारी के सिलसिले में कोई कमी न रहे। इस संबंध में विभिन्न पदाधिकारियों को भी दिशा निर्देश दिया जा रहा है। Jharkhand में श्रद्धा मर्डर जैसा कांड। Jharkhand में श्रद्धा मर्डर हत्याकांड जैसा ही एक मामला सामने आया है। बांझी के चटकी आंगनबाड़ी केंद्र सेविका मालोती सोरेन की हत्या की गुत्थी पुलिस ने सुलझा ली है। आरोप है कि मृतका के पति ने ही पहले पत्नी का गला काटा, फिर शव के टुकड़े टुकड़े कर ठिकाने लगा दिए। पुलिस ने हत्याकांड में शामिल तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इसमें दलदली निवासी होपना हांसदा, मंडवा का मंडल मुर्मू और चटकी का नारायण मुर्मू उर्फ डॉक्टर शामिल है। नारायण मुर्मू आंगनबाड़ी केंद्र की सहायिका का पति है। धन्यवाद।